आप्चारिक कारवाई शुरू करने से पहले हम सभी की और से कुछ देर पहले मौरोकों में आये भूकम से प्रभावित लोगों के प्रती मैं अपने हारदिक समवेदना प्रगट करना चाहता हूँ हम प्रार्थना करते हैं कि सभी इंजड लोग श्रीग्र स्वस्त हो इस कठीन समय में पूरा विश्व समुदाय मौरोकों के साथ है और हम उन्हें हर संभव सहायता पहुंचाने के लिए तयार हैं यॉर हाइनेसेज एक्सलेंसीज जी ट्विंटी के प्रसेडेंट के तौर पर भारत आप सभी का हारदिक स्वागत करता है इस समय जिस स्थान पर हम एकत्रित हैं यहां से कुछी किलोमेटर के फासले पर लगभग धाई हजार साल पुराना एक स्तंब लगा हुआ है इस तंब पर प्राक्रित भाशा में लिखा है हेवम लोकसा हित मुखेती अथ यम नातीसु हेवम अर्थाप मानवता का कल्यान और सुख सदेव सुनिस्चित किया जाए दाहे हजार साल पहले भारत की भूमी ने यह संदेश पूरे विश्व को दिया था आईए इस संदेश को याद कर इस G20 समीट का हम आरंब करे 21 सदी का यह समय पूरी दुनिया को नई दिशा दिखाने वाला और नई दिशा देने वाला एक महत्वपुन समय है यह वो समय है जब बरसों पुरानी चुनोतियां हमसे नए समाधान मांग रही है और इसलिए हमें हुमन सेंट्रिक एप्रोच के साथ अपने हर दाइत्व को निभाते हुए ही आगे बढ़ना है फ्रेंक्स कोविड नाइंटीन के बाद विश्व में एक बहुत बड़ा संकट विश्वास के अभाव का आया है युद्ध ने इस ट्रस्ट डेफिसिट को और गहरा किया है जब हम कोविड को हरा सकते हैं तो हम आपसी विश्वास पर आये इस संकट पर भी विजय प्राप्त कर सकते हैं आज जी ट्वेंटी के प्रसिडेंट के तोर पर भारत पूरी दुनिया का आवान करता है कि हम मिलकर सबसे पहले इस ग्लोबल ट्रस्ट डेफिसिट को एक विश्वास एक भरोसे में बदले जो हम सभी के साथ मिलकर चलने का समय हैं और इसलिए सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास का मंत्र हम सभी के लिए एक पथ प्रदर्शक बन सकता है बैश्विक अर्थिववस्ता में उथल पुथल हो, नौर्थ और साउथ का डिवाईल हो, इस्ट और वेश्ट की दुरी हो फूर्ड, फ्यूल और फर्टिलाइजर का मेनेजमेंट हो, टेरिजम और साइबर सिकुरिटी हो, हेल्थ, एनरजी और वोटर सिकुरिटी हो वरतमान के साथ ही आने वाली पीजियों के लिए हमें इन चुनावतियों के ठोज समाधान के तरफ बढ़नाई होगा फ्रेंक्स, भारत की G20 प्रसिडेंसी देश के भीतर और देश के बाहर इंक्लूजन का सबका साथ का प्रतिक बन गई है भारत में ये पीपर्स G20 बन गया करणों भारतिये इस से जुड़े देश के साथ से ज्यादा शहरों में दोसों से ज्यादा अधिक बैठके हुई सबका साथ की भावना से ही भारत ने प्रस्ताव रखा था कि अफ्रिकन यूनियन को G20 की स्थाई सदस्यता दी जाए मेरा विश्वाथ है कि इस प्रस्ताव पर हम सब की सहमती है आप सब पी सहमती से आगे की कारवाई सुरू करने से पहले मैं अफ्रिकन यूनियन के अध्यक्ष को G20 के स्थाई सदस्यता के रूप में अपना स्थान ग्रहन करने के लिए आमंत्रित करता हूँ यूफ Hmm एखलाए एखलंसी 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 इसके साथ ही मैं मीडिया के साथियों से भी बिनम्रा आगर करूँगा कि वे अब हमें